नमस्कार दोस्तो आई रस्मास्त चेनल में आप सभी करेंगे स्वाधत है इस वीडियो में हम पाचन तंत्र के बारे में जानेंगे आयरुवेद के अनुसार अगर हमारा पाचन तंत्र सही तरीके से काम करेगा तो हमें कोई रोग ही नहीं होगे सारे रोगों की शरुवात खराप पेश से ही होती है तो इस वीडियो में हम खाना के से खाये जाए संतुलित आहा और स्वस्थ पाचे दंतर के बारे में जानेंगे आयरुवेद के अनुजात अगर सही मात्रा में और ठीक समय पर संतुलित भोजन किया जाए तो कोई बिमार ही न पड़े परन्तु ऐसा नहीं किया जाता है और फिर गेस्ट्रिक अलसर, आंत अलसर तथा पेक्टिक अलसर जैसे रोगों की संभावना बढ़ जाती है आयरुवेद में पाचन दंतर को काफी महत्व दिया गया है जब पाचन क्रिया सही तरीके से होती है तो कोशिकाओं को समेच शरीर की सभी कोश परियाप्त पोशन प्राप्त करते है और शरीर के विकास में मदद करते है आयरुवेद का मालना है कि लोगों को स्वास्टप्रद आहर खाना जाहे तीन प्रमुक्षारिरिक विकारों का पाचन पिन्न होता है वाद प्रकृती के व्यक्ती का पाचन परिवर्दंशिल नाजूक तथा तेज होता है पित्त प्रकृती के व्यक्ती का पाचन गहन तथा मजबुत होता है यानि ए व्यक्ति भारी भोजन भी पचा सकते है मजबुत पाचन कोशो को उच्ची पोशन देता है तथा व्यर्थ पदार्थो जैसे मल के सहज विसरजन में मददगार होता है इसलिए शरेड को संतुलित अवस्था में रखने के लिए पाचन क्रिया की अगनी को संतुलिक करना सबसे ज्यादा आवशक है जैसे किशी मशिन में पेटरोल जलाकर पेदा हुई एनरजी से वहन चलता है ठीक वेसे ही हमारी पाचन अगनी डैजेस्ट इंजेम भोजन को जलाकर उससे पेदा पोशक ततों से हमारा शरीट सलता है आयुर्वेट के अनुशार पाचन क्रिया की गति विधिया लई बद्ध होती है उस लई का पालन करना तथा समय सर बोजन लेना बहुत आउशक है यदि एसा नहीं किया चाता है तो यह पाचन क्रिया को असंतुलित करता है और रोगों को जन्म देता है ग्रामिन लोग समय सर से बोजन करने में अनुशाशित होते है इसलिए उन्हें पाचन क्रिया के असंतुलन तथा इसमें सबंदित कोई भी भी बिमारिया नहीं होती शहिरों में रहने वाली लोग की तुल्ला में उसकी पाचन क्रिया उत्तम तथा प्रशशण्षनिया है दोस्तों इस वीडियो में हमने पाचन तंत्र का महत्व और उसके अलग-अलग प्रकार के बारे में चाना है अगले वीडियो में हम उसके उपवाई के बारे में चानेंगे तन्यवाद